आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से बना हुआ एकदम हेल्दी, टेस्टी और क्रिस्पी ढेरों परत वाला मसाला laccha paratha की रेसिपी, जिसे आप ब्रेकफास्ट की रेसिपी में झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मल्टी masala Cooking में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो laccha paratha बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है, आप इसकी जगह मैदा भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और नमक को बढ़िया से आटे में मिला लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक बीच वाला डो लगाकर तैयार कर लेंगे। बीच वाले से मतलब है कि ना ही डो हमारा ज़्यादा टाइट हो और ना ही ज़्यादा मुलायम हो, बिल्कुल बीच वाला डो लगाकर तैयार करेंगे। तो बढ़िया से हम इसको गूँथ लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह का आटा लगाना है हमने। अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे, ये बहुत ज़रूरी है laccha paratha के लिए। 10 मिनट के बाद हम इसके पराठे बना लेंगे। तो मैं इसको ढक दूंगी और 10 मिनट के बाद हम इसको चेक कर लेंगे। तो तब तक हम मसालों की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने लिए यहाँ पर एक कटोरी और इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच पाव भाजी मसाला। इसकी जगह आप सांभर मसाला भी ले सकते हैं या फिर जो भी आपको फ्लेवरफुल मसाले पसंद हो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो बढ़िया से हम इन सब मसालों को मिला लेंगे। तो एंड में डाल देंगे थोड़ा सा नमक। तो नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा क्योंकि हमने आटे में भी नमक यूज़ किया था। तो बढ़िया से मिला लेंगे नमक को भी। ये देखिए हमारा एकदम बढ़िया वाला मसाला बनकर तैयार है। तो आटे को चेक कर लेंगे। तो आटा भी हमारा बढ़िया से तैयार है। तो इसको अच्छे से मसल लेंगे। तो खूब बढ़िया से आटे को मसलने के बाद हम यहाँ पर इसको रख देंगे साइड में। तो मैं यहाँ पर एक कटोरी लूँगी और इसमें हम मिला लेंगे दो चम्मच गेहूं का आटा। और गेहूं का आटा मिलाने के बाद हम यहाँ पर दो से तीन चम्मच डाल देंगे रिफाइंड ऑयल और बढ़िया से हम इसे आटे में मिला लेंगे। तो हमने इसका एक घोल तैयार करना है। तो खूब बढ़िया से हम इसको मिला लेंगे। तो हमारा घोल इस तरह का तैयार है। तो ये देखिए, तो इसे रख देंगे साइड में। तो आटे में से हम एक लोई तोड़ लेंगे। तो जितने की हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा हमने ज़्यादा ही लेना है, क्योंकि हमने यहाँ पर laccha paratha बनाना है। तो laccha paratha थोड़ा मोटा ही अच्छा लगता है। तो बढ़िया से एक लोई बनाकर तैयार कर लेंगे और उसके बाद सूखा आटा लगाकर एक पतली रोटी बेल लेंगे। तो बढ़िया से सूखा आटा लगा लें लोई पे और उसके बाद एक इसकी एक बड़े साइज़ की रोटी बेलकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए रोटी हमने बेलकर तैयार कर ली है। तो अब हमने जो घोल बना के रखा था उसको हम इस पर बढ़िया से लगा देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारे पराठे में है ना बढ़िया लेयर बनेगी, अच्छा खस्ता बनेगा हमारा पराठा। तो अच्छे से हम इसको लगा देंगे।
इसको लगाने के बाद हम यहाँ पर, अभी हम यहाँ पर मसाला नहीं लगाएँगे, मसाला बाद में लगाएँगे, पहले हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आप यहाँ पर इस तरह से इसको लंबाई में थोड़ी-थोड़ी दूरी पे चाकू से इस पर कट लगा दें। तो पूरे पराठे पे हम इस तरह से कट लगा देंगे। पराठे पे कट लगाने के बाद हमने जो मसाला तैयार करके रखा था, हम इस तरह से इसको छिड़क देंगे ऊपर से और बढ़िया से हम इसको फैला लेंगे। तो मसाले को हमने खूब अच्छे से फैलाना है ताकि पूरे पराठे में हमारा जो मसाले का फ्लेवर आए। अब हम चाकू से या फिर हाथ से इसको साइड से इस तरह से छुड़ा लेंगे और बढ़िया से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए जो इसके लच्छे थे हमने बढ़िया से इकट्ठे कर लिए हैं। अब हम इसमें सूखा आटा डाल देंगे थोड़ा सा ऊपर से, थोड़ा सा छिड़कना है, थोड़ा थोड़ा आप सूखा आटा छिड़क दें इस पर और उसके बाद हम इसको बढ़िया से रोल कर लेंगे। तो आप क्या करेंगे, दोनों कॉर्नर पकड़ेंगे और इनको इस तरह से घुमाएँगे और थोड़ा सा घुमाना है और उसके बाद हम इसको इस तरह से पगड़ी की तरह, जैसे पगड़ी बांधते हैं ना, तो उस तरह से हमने इसको रोल कर देना है। तो बस, तो हमारा जो laccha paratha है वो बनकर तैयार है। तो अब हम इसको इस तरह से अंदर इसके टक कर देंगे और हल्का सा इसको प्रेस देते हुए हम फैला लेंगे थोड़ा सा और सूखा आटा छिड़कते हुए इसको हम बेल लेंगे। तो हमने यहाँ पर इसको हल्के हाथों से बेलना है, बिल्कुल प्रेशर नहीं देना है हमने। अगर आप इस पर ज़्यादा प्रेशर दे देंगे ना तो जो इसके लच्छे हैं ना वो आपस में चिपक जाएँगे और जब हम इनको बनाएँगे तो वो खुलेंगे भी नहीं। तो हम इसको इस तरह से बेल कर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा एक पराठा बनकर तैयार है। तो दूसरा भी बना लेते हैं। तो दूसरा पराठा मैं आपको दूसरे तरीके से बताऊंगी। तो चलिए उसी तरह से सेम लोई लेंगे और इस पर सूखा आटा लगा के इसको बढ़िया से बेल लेंगे। तो सेम उसी तरह से हमने एक बड़ी रोटी बेल कर तैयार करनी है। तो ये लीजिए हमारी रोटी बेलकर तैयार है। तो अब हम इस पर आटे का घोल लगा देंगे। आटे का घोल लगाने के बाद हम यहाँ पर मसाला छिड़क देंगे, जो हमने मसाला तैयार करके रखा था। बढ़िया से हम मसाले को फैला लेंगे। तो बढ़िया से हम मसाला फैलाने के बाद इस पर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क देंगे। सूखा आटा छिड़कने से क्या होता है, जो हम laccha paratha के जो लच्छे हैं ना वो अलग-अलग नज़र आते हैं। तो बढ़िया से हम इसको, जैसे हम पेपर फ़ैन बनाते थे बचपन में, तो इस तरह से हम इसको पेपर फ़ैन की तरह फोल्ड कर लेंगे। तो बढ़िया से हमने इसको इस तरह से फोल्ड करना है। तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर इसको बढ़िया से फोल्ड कर लिया है और हमारे जो लच्छे हैं आप देख सकते हैं कितने अलग-अलग नज़र आ रहे हैं। तो अभी हम यहाँ पर इस पर थोड़ा सा ऊपर से भी सूखा आटा डाल देंगे। हल्का हल्का छिड़कना है, ज़्यादा नहीं। तो हल्का हल्का आटा छिड़कने के बाद हम यहाँ पर इसको सेम उसी तरह से हमने इसको टाइटली फोल्ड करना है, जैसे हम पगड़ी बांधते हैं, और बढ़िया से हम इसको गोल घुमाते हुए टाइटली फोल्ड करेंगे।
और जो इसका लास्ट वाला हिस्सा है इसको इस तरह से ऊपर चिपका देंगे और बढ़िया से हम इसको हल्के हाथों से प्रेस करते हुए सूखा आटा लगा के बढ़िया से बेल लेंगे। तो बेलते समय हमें यहाँ पर बहुत ध्यान रखना है कि हमने यहाँ पर ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, हल्के हल्के हाथों से बेलना है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप इसको ज़्यादा प्रेशर देते हुए बेलेंगे तो जो इसके लच्छे हैं आपस में चिपक जाएंगे और जब आप इसको बढ़िया से सेक कर तैयार कर लेंगे तो इसके जो है लच्छे वो खुल नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपने इसको हल्के हाथों से ही बेलना है। तो ये लीजिए हमारा जो laccha paratha है वो बनकर तैयार है। तो अब हम इसको सेक लेते हैं। तो मैं यहाँ पर गैस पर रख लूँगी तवा और तवे को हमने पहले बढ़िया से गर्म कर लिया था। तो पराठा को हम इसमें डाल देंगे और जैसे ही ऊपर से हल्का सा ड्राई होने लगे तो हम इसको पलट लेंगे और घी या तेल लगाकर इसको बढ़िया से सेक लेंगे। तो आपने यहाँ पर जो भी लगाना हो बढ़िया से लगाना है, क्योंकि laccha paratha में जो है घी या तेल खूब अच्छे से लगाया जाता है, तभी जो है इसका बढ़िया टेस्ट आता है और बढ़िया इसके लच्छे खुलते हैं। तो हम यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे हम इसको अलटते पलटते हुए बढ़िया से क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे और जैसे ही ये क्रिस्पी हो जाए और इसका कलर चेंज हो जाए तो हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो अंदर से भी हमारा जो पराठा है बढ़िया से सिकना चाहिए। तो ये देखिए लच्छे कितने बढ़िया नज़र आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। जो हमने इसमें मसाला यूज़ किया है, आपको उस मसाले के साथ किसी भी चटनी सॉस की भी ज़रूरत नहीं है, आप चाय के साथ ऐसे ही खा जाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है ये पराठा। तो चलिए हम दूसरा पराठा भी इसी तरह से सेक कर तैयार कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और बढ़िया से हम दोनों तरफ अच्छे से घी या तेल लगाकर इसको क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी और रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर दीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस। तो चलिए पराठा को सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा एकदम हेल्दी, टेस्टी और क्रिस्पी ढेरों परतों वाला गेहूं के आटे का laccha paratha बनकर तैयार है। तो आप रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली एक और नई रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।